दोस्तों आज जानेंगे रामायन में विभीशन ने क्यों किया था रावन की पतनी मंदोदरी से विवाब। सामानने तोर पर रामायन की कहानी में लोगों की दिलचस्पी रावन की मृत्यू के बाद कम हो जाती है। और वो नहीं जानते की फिर मंदोदरी का क्या हुआ। मंदोदरी कौन थी, इसे लेकर भी कोई जानकारी रामायन में नहीं दी गई है। और फिर रावन की मोत के बाद मंदोदरी को विभीशन से शादी क्यों करनी बड़ी थी। लोगडाउन के दोरान रामायन का दोबारा पसारण जारी है धारावाईक में कहानी अब अपने आखरी पड़ाओ की तरफ बढ़ रही है भाई कुमकरण और पुत्र मेगनाद की मृत्यू के बाद अब रावन यूद लड़ेगा रावन की पतनी मंदोदरी इस यूद के सदा खिलाफ थी वह चाती थी कि रावन सीता को वापिस कर दे लेकिन ऐसा नहीं हुआ पुरानों की एक कथा के मुताबक मधूरा नाम की अपसरा कैलाश परवत पर भगवान शिव की तलास में पहुँची तलासते हुए जब वो भगवान शिव के पास पहुँची तो उसने वहाँ पारवती को नह देखकर शिव को रिजाने का प्रियाश शुरू कर दिया जब कुछ समय बाद भगवान पारवती पहुची तो उन्होंने मधूरा के शरीर पर शिव की भस्म देखी और फिद वो क्रोधित हो गई पारवती ने मधूरा को शाप दिया कि वो बारा साल तक मेंड़क बनी रहेगी और कुय में उसका वास होगा मधूरा को अपनी गलती की किमत चुकानी पड़ी जिस समय ये सारी घटनाएं घट रही थी उसी समय कैलाश पर असूर राजा मायासूर अपनी पत्नी के साथ तपस्या कर रहे थे बारा वर्षों तक दोनों तप करते रहे इधर मधूरा के श्राप का जब अंध हुआ तो वो कुय में ही रोने लगी सो भाग्य से असूर राजा और उसकी पत्नी दोनों कुय के नजदीक ही तपस्या में लीन थे जब उन्होंने रोने की अवाज सुनी तो कुय के पास गए वहाँ उन्होंने मधूरा देखी जिसने पूरी कहानी सुनाई असूर राजा ने अपनी तपस्या छोड़ कर मधूरा को ही अपनी बेटी मान लिया मधूरा का नाम बदल कर मंदोद्री कर दिया गया असूर राजा के महल में मंदोद्री को राजकुमारी का जीवन मिला जो अपनी नई जिन्दगी से खुश थी लेकिन इसी बीच रावन की एंट्री हुई उसने मंदोद्री को देखा और मुहित हो गया उसने मायसुर से मंदोद्री का हाथ मांगा ये प्रस्ताव ठुकरा दिया तो क्रोधित रावन ने मंदोद्री का अपरण कर लिया दोनों राज्यों में युद की स्थिती बन गई लेकिन मंदोद्री जानती थी रावन उसके पिता से ज़्यादा शक्तिशाली है इसलिए मंदोदरी ने रावन के साथ रहना स्वीकार कर लिया मंदोदरी का चरित्र रामायन में बेहत नेतिक दिखाया गया है जब रावन ने सीता का अपहर्ण किया था तब मंदोदरी ने इसका विरोध किया मंदोदरी बार बार रावन को समझाने का प्रयास करती रही कि दूसरे की पत्नी का अपहर्ण अपराध है लेकिन रावन नहीं माना आखिर का रामन के साथ युद में रावन की बुरी तरह प्राज्य हुई वह मारा गया और मंदोदरी विद्वा हो गई रावन की मौत के बाद भगवान राम ने मंदोदरी को विभीशन से शादी का प्रस्ताव दिया था उन्होंने समझाया कि विभीशन के साथ मंदोदरी की जिन्दगी बेहतर रहेगी लेकिन मंदोदरी ने इस प्रस्ताव को ऐस्विकार कर दिया कहा जाता है कि इसके बाद एक बार भगवान राम, सीता और हनुमान दोनों के साथ मंदोदरी को समझाने गए थे तब मंदोदरी ने ये प्रस्ताव स्वीकार कर लिया और विभीशन के साथ शादी की दोस्तों आपको वीडियो में दी गई जानकारी अगर अच्छी लगी हो तो कॉमेंट करके बताएं और वीडियो को लाइक जरूर करें